Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने Business Studies की स्ट्रेटेजी को देखने वाले हैं, यानी कि Business Studies को हम 20 दिन में कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। हालांकि जो बिजनेस का कोर्स है गाइस, ये कोर्स 10 से 15 दिन में आराम से कंप्लीट हो जाता है, लेकिन हम फिर भी ये बता रहे हैं कि 20 दिन में आपको अगर खुला समय भी दिया जाए तो भी आप 20 दिन में हंसते खेलते हुए Business Studies को कंप्लीट कर सकते हो। <clears throat> तो सबसे पहले बात करेंगे गाइस कि Business Studies में हमें कितना समय देना चाहिए। सो गाइस, जैसे इंटरेस्ट के ऊपर बात है, काफ़ी स्टूडेंट्स है जो इंटरेस्ट लेते हैं बिजनेस पढ़ने में तो वो ज़्यादा समय भी देते हैं, लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्हें बिजनेस इतनी इंटरेस्टिंग नहीं लगती। क्यों नहीं लगती यार, इतनी इंटरेस्टिंग है, मुझे तो बहुत अच्छी लगती है। आप अगर देखो, नोटिस करो, Business Studies आपके आसपास हर जगह बिजनेस हो रहा है, उसी को पढ़ाया जा रहा है आपको। अगर आपको मैनेजमेंट के 5 फंक्शन बोले, planning, organising, staffing, directing, controlling, एक शादी में, एक घर में, एक बिजनेस एम्पायर में, एक एनजीओ में, हर जगह मैनेजमेंट पाया जाता है। तो ये तो सारे इतने लाइवली प्रैक्टिकल एग्जाम्पल हमारे सामने इसके मौजूद हैं कि आपको Business Studies इतनी आसानी से हो जानी चाहिए, इंटरेस्ट आ जाना चाहिए। अब गाइस बात करते हैं कि कितना समय आपको देना चाहिए। तो गाइस मिनिमम आपको 1 से 1.5 घंटा तो बिजनेस को देना चाहिए। अगर आप 1 से 1.5 घंटा देते हो तो आप 20 दिन में भी कोर्स कंप्लीट कर लोगे, लेकिन अगर आप ज़्यादा समय दोगे, जो कि आपकी श्रद्धा है, तो आप 10 से 12 या 15 दिन के अंदर पूरा कोर्स कंप्लीट कर लोगे विद एमसीक्यूज प्रैक्टिस, राइट। आपको 15 से, अ, मतलब 15 मिनट से आधा घंटा जब भी आप चैप्टर पढ़ो तो उसके एमसीक्यूज ज़रूर प्रैक्टिस करने चाहिए, ताकि आपके कंसेप्ट जो है और ज़्यादा मजबूत होते जाएँ। ठीक है, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि हमारे टोटल 6 चैप्टर आ रहे हैं गाइस। चैप्टर 1 है आपका significance, nature and significance of management, जिसमें पूरा मैनेजमेंट के बारे में ही बताया गया, उसके फंक्शंस बताए गए हैं, कोऑर्डिनेशन बताया गया है। तो जो हार्डली 2 दिन में होते हैं लो, आप 3 दिन में करो इस चैप्टर को। अगर आप 1 से 1.5 घंटा देते हो, अच्छी तरीके से पढ़ते हो, एमसीक्यूज भी प्रैक्टिस करते हो, तो 3 दिन में ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद है सेकंड चैप्टर प्रिंसिपल, जिसमें 2 बंदों के प्रिंसिपल है, फ्योल एंड टेलर के। 3 दिन में आराम से कंप्लीट हो जाता है ये भी चैप्टर। उसके बाद है business environment. Business environment chapter 2 दिन, हालांकि इसमें एक टॉपिक कट रखा है, है ना, तो 2 दिन के अंदर बहुत आसानी से हो जाता है। प्लानिंग गाइस, प्लानिंग में तो इसके सारे ही प्लान्स कट गए हैं, सिर्फ प्लानिंग आ रहा है, उसके क्या आ रहा है, प्रोसेस ऑफ प्लानिंग आ रहा है, तो ये चैप्टर तो एक दिन में हो जाता है। लेकिन आप अगर धीरे धीरे पढ़ रहे हो, कुछ चीज़ें नहीं आपको समझ आ रही, तो 2 दिन के अंदर आप इसे कर सकते हो।
आराम से विद एमसीक्यूज प्रैक्टिस। ये सारे जो भी डेज हैं विद एमसीक्यूज प्रैक्टिस के साथ हैं, ठीक है। नहीं तो ये चैप्टर्स 10 दिन के हैं बस, 10 से 12 दिन के। लेकिन अगर आप एमसीक्यूज साथ के साथ प्रैक्टिस करोगे तो पेपर में आपके कंसेप्ट क्लैरिटी बहुत अच्छी रहेगी। और गाइज एमसीक्यूज के ऊपर अब सीरीज भी आने वाली है, चैप्टर वाइज एमसीक्यूज आपको वीडियोस के थ्रू, आप मेरी वीडियोस देखकर भी कवर कर पाओगे। तो आपको किसी भी चैप्टर के लाइक ये सारे चैप्टर आप एमसीक्यूज वीडियोस में भी कवर करे जाएंगे। नेक्स्ट आते हैं गाइज आपका ऑर्गेनाइजिंग चैप्टर, जिसमें फॉर्मल एंड इनफॉर्मल जो है वो कट रखा है आपका ऑर्गेनाइजिंग स्ट्रक्चर में। ये चैप्टर भी आप 3 दिन के अंदर हंसते खेलते हुए कंप्लीट कर सकते हो। और रही बात गाइज मार्केटिंग की, तो मार्केटिंग में ऑफ कोर्स लेंथी चैप्टर है, बट 3 से 5 दिन लगते हैं। यहाँ पर मैंने इसको 7 दिन दिए हैं ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यूज प्रैक्टिस कर सको। 1 घंटा 1.5 घंटा आप एमसीक्यूज में 2 दिन लगा दो, तो इसलिए इसको 7 दिन दिए गए हैं। अदरवाइज ये चैप्टर 3 से 5 दिन के अंदर आराम से कंप्लीट हो जाएगा। तो 3 और 7 तो यहाँ हो गए 10 दिन, यहाँ पर 3 3 6 प्लस 4 टोटल हो गए यहाँ तक आपके 10 डेज। तो 10 और 10 कितने डेज हो गए, 20 डेज। तो 20 डेज में आप अपने बिजनेस स्टड-, Business Studies के कोर्स को ना सिर्फ पूरा कंप्लीट करोगे, प्लस अपने एग्जाम की तैयारी भी कर लोगे 20 दिन के अंदर। लेकिन एक चीज़ जो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स में नहीं पाई जाती गाइस, वो है टारगेट नहीं लेते। आप टाइम टेबल बना के टारगेट नहीं लेते हो, तो आपको जो भी टाइम टेबल है आपको पता है 3 दिन में कंप्लीट करना है तो करना है। उसके लिए कोई मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं है, कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। आपको पता होना चाहिए मुझे कोर्स कंप्लीट करना है, मुझे अपने जो भी हमारे बोर्ड होने वाले हैं जो कि एमसीक्यूज़ में आएंगे, इतने आसान नहीं आएंगे, तो उसकी प्रैक्टिस आपको खुद ही करनी है। तो आपको टारगेट तो लेना पड़ेगा ही, 20 दिन की स्ट्रेटेजी के थ्रू ही अपने कोर्स को कंप्लीट करना पड़ेगा ही। अब आप इसे अपनी जिम्मेदारी मानो या अपने ऊपर, अ, एक बर्डन मानो, वो आपके ऊपर है। लेकिन मैं तो ये कहूँगी कि आपका फ़र्ज बनता है गाइस अपने पेपर की तैयारी करना। इतने एफर्ट्स करे जा रहे हैं, पेरेंट्स करते हैं, सब करते हैं, तो आपको भी स्ट्रेटेजीज बनाकर अपनी पढ़ाई करनी चाहिए। अभी तक नहीं पढ़े थे कोई टेंशन नहीं है, लेकिन अब पढ़कर अच्छे मार्क्स लेके आओ ताकि पेरेंट्स के चेहरे पर भी खुशी आ सके। और कोई भी डाउट है गाइस Business Studies की केस स्टडीज़ में, मेरे साथ इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हो। मेरी आईडी है Tabita Massey. Thank you.